आज का लेक्टर स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करने कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके आज हम चप्टर नमबर 10 से रेलेमें लक्टर नमबर 5 कुम्प्यूटर साइंस सेकंड यर की बुक का देखेंगे आज का question है what is escape sequence and what are escape sequences and what are its different types that are being used in the C language पहली बात जो माइन में आती है कि escape sequence है क्या यह special characters होंगे जो के printf के function के अंदर format string की replacement के तोर पर जूद होंगे हमने पढ़ा था previous lecture में कि printf के अंदर या तो arguments होते हैं जो के itself variables होते हैं जिनको हम print करा रहे हैं या फिर format string होती है और format string की जगा पर 3 चीज़े आ सकती है या तो simple text या format specified percentage d, percentage f depending upon the value of your different variables और तीसरी चीज़ क्या थी आपके special characters या escape sequence तो आपने printf के function को जूज करते हुए किस तरीके से output को display करवाना है तो इस तरह के characters जो के आपकी output screen पे displaying behavior को control कर सकें वो special character जो हैं वो कहलाएंगे इनके start में backslash लगी होती है ठीक है और उसके बाद इस character का code लिखा जाता है कि का आपने कैसा character display गराना है तो वो tab दे देगा slash n है तो उससे हम new line पे आ जाएंगे and so on जो backslash है ये भी एक escape character है लेकिन जिस तरह मैंने बात की आप से slash n है slash t है तो इसमें देखें backslash और साथ में एक code के मिलने से पूरा दो characters के मिलने से बनेगा अब आगे ये जब printing में कैसे show होंगे अगर आपने slash t लिखा है तो वो slash t नहीं show हो रहा होगा इसकी जगा compiler properly एक tab जो है वो print करेगा ठीक है इसका मतब क्या है कि जो भी आपकी output है उसमें आपका escape sequence as it is display नहीं होगा जिस खास मकसद के लिए जिस तरहां के behavior के लिए उसको बनाया गया है new line के लिए tab के लिए and so on तो सिरफ वो वो वला behavior output पे show होगा इसलिए इनको special non printing directors भी बोलते हैं अब format string के अंदर हम escape sequence को कहां कहां लगा सकते हैं चाहे उसके start में लगा ले end में लगा ले middle में लगा ले इसको कोई फरक नहीं बढ़ता for example अगर backslash end जो है आपने new line insert करनी है और backslash end सिरफ आपने जूज किया है तो उससे क्या होगा कि आपका cursor जहां पर blink का रहा था उससे next line पर आ जाएगा इसी तरह अगर आपने welcome प्रिंट करवाने से पहले आपने new line प्रिंट करवानी है तो slash end ये देखें backslash end start में लगा है और आगे welcome प्रिंट होगा तो इस तरीके से आपके welcome के प्रिंटिंग से पहले एक new line insert कर देगा compiler अब next कौन-कौन से escape sequences हैं जो के हम format spring में यूज कर सकते हैं backslash end backslash t ये टैब के लिए यूज होता है जिस तरह पाक प्रिंट हुआ हुआ है तो p, a, k के मिड में spaces हैं तो उनको देने के लिए backslash t यूज होगा backslash a ये alarm के लिए यूज होगा backslash b backspace के लिए यूज होगा backslash r जो है carriage return के लिए यूज होगा ये जो current line है उसके start में cursor को लाने के लिए इस्तमाल होता है इसी तरह से different type के escape sequences हैं तो कौन सा escape sequence किस खास मकसद के लिए काम करता है आप लोगों ने उसका मकसद जो है वो गौर से उसको जाद रखना है ये objective के लिहाज से एक important MCQ साबत हो सकते हैं program 10.12 देखें आप इसमें आपने इस तरीके से stars को print कराना है तो आप simply escape sequence characters को जूज करते हुए ये काम कर सकते हैं तो main के अंदर आप देखें printf के अंदर इन्होंने किस तरीके से किया हुआ है कि static print होगा उसके बाद आपको नजर आ रहा है यहाँ पर new line आ गई है तो new line के लिए back slash n लगाया है फिर next two stars है फिर back slash n फिर three stars and so on तो printf की just एक line से पूरी output आपकी display होगी इसी तरह अगर आपने next program की output को देखें तो इस तरीके से हर digit के दर्म्यान में आपने tabs को print करवाना है और spaces दे दे के print करवाना है तो simple is that कि इन्हों देखें पहले one को print किया हुआ है उसके बाद space के लिए back slash t को print किया हुआ है उसके बाद three फिर back slash t फिर five फिर back slash t and so on एक line के अंदर यह different escape sequence characters को use करते हुए इन्होंने इस तरीके से output को display करवा लिया तो यह most easy जो है आपको printf का use बता रही हूँ ठीक है तो इस तरह का program भी paper में आ सकता है लेकिन इनकी outputs और इनके अंदर से let's suppose कोई code दिया हुआ है उसमें से errors को find out करना है ठीक है कोई भी syntax error है उसमें अगर तो उसको find out करना है तो इस type के जो है output के लिए भी use हो सकते है कैसी लगी लाजबी बताईएगा